नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज के वीडियो में अपन बात करेंगे कि किन पेंशन धारकों को KYC नहीं करनी है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप सभी लोगों को मेरा एक सजेशन है, अगर आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही घंटे दो घंटे काम करके आप अच्छी खासी इनकम करना चाहते हैं तब आपको हमारे दूसरे YouTube channel A to Z tech information को जरूर सब्सक्राइब करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आपको मैं उस चैनल पर ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड टिप्स के वीडियो देता रहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों इस समय सभी पेंशन के पेंशन धारक अपनी पेंशन की KYC कराने के लिए बहुत अधिक परेशान हैं, चाहे वो वृद्धावस्था पेंशन के पेंशन धारक हों या फिर विकलांग पेंशन के पेंशन धारक हों या फिर निराश्रित महिला यानी विधवा पेंशन के पेंशन धारक हों। सभी लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं कि हमारी पेंशन की KYC जल्द से जल्द पूर्ण हो जाए, लेकिन दोस्तों ऐसे में कई सारी दिक्कतों का उन्हें सामना भी करना पड़ रहा। कभी-कभी साइट की दिक्कत हो रही यानी साइट नहीं चल रही, या फिर मोबाइल नंबर ऑलरेडी रजिस्टर, इस तरह की प्रॉब्लम भी उनके सामने आ रही। और ऐसे में दोस्तों पेंशन की KYC करने की अंतिम तिथि भी नज़दीक आती जा रही है। तो दोस्तों ऐसे में सभी पेंशन धारक बहुत अधिक परेशान हैं, क्योंकि सरकार के द्वारा यह जानकारी दी गई है कि जिन पेंशन धारकों की KYC पूर्ण नहीं होगी उन पेंशन धारकों को जो पेंशन की अगली किस्त जून माह में मिलनी है वो उनके खाते में नहीं आ पाएगी, क्योंकि यह जानकारी दी गई है समाज कल्याण विभाग की तरफ से कि अभी तक जो पेंशन भेजी जाती थी वो अकाउंट मोड के माध्यम से भेजी जाती थी, लेकिन अब KYC होने के बाद अब जो जून माह में पहली किस्त आएगी इस नए सत्र की, वो आधार मोड के माध्यम से भेजी जाएगी। यानी जिन किसानों की KYC पूर्ण होगी उन्हीं पेंशन धारकों को पेंशन मिल पाएगी, वहीं जिन पेंशन धारकों की KYC पूर्ण नहीं हो पाएगी उन लोगों के खाते में पेंशन आ पाना बहुत मुश्किल होगा। तो दोस्तों ऐसे में सभी पेंशन धारक अपने पेंशन की अगली किस्त पाने के लिए वो लगातार प्रयास कर रहे हैं कि उनकी किसी तरह से KYC पूर्ण हो जाए, लेकिन दोस्तों साइट पर हैवी ट्रैफिक होने की वजह से, सर्वर डाउन होने की वजह से कई सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और पेंशन धारक लगातार निराश होकर वापस हो रहे हैं, उनकी KYC पूर्ण नहीं हो पा रही है। कुछ पेंशन धारकों का नाम उनके आधार में कुछ दूसरा है, पेंशन में कुछ दूसरा है, कुछ लोगों का नंबर ऑलरेडी रजिस्टर दिखा रहा है जबकि उनके पास वो मोबाइल नंबर पहले कभी रहा ही नहीं और वो उनकी पेंशन में वो मोबाइल नंबर रजिस्टर है। अब जब तक वो मोबाइल नंबर हटेगा नहीं तब तक वो दूसरा मोबाइल नंबर ऐड नहीं कर सकते। तो दोस्तों कई सारी दिक्कतें हैं उनके सामने और वो KYC अपनी पूर्ण नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पेंशन की KYC सभी पेंशन धारकों को पूर्ण नहीं करनी है। ऐसे कुछ किसान हैं जिन्हें अपनी पेंशन की KYC कंप्लीट नहीं करनी है, उनकी पेंशन की KYC ऑलरेडी पहले से ही है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि किन पेंशन धारकों को अपनी पेंशन की KYC पूर्ण नहीं करनी है। तो दोस्तों हम आप लोगों को बता देते हैं कि जैसे ही आप एकीकृत सामाजिक पेंशन पोर्टल ओपन करते हैं, वहाँ पर आप KYC करने के लिए जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं वहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन दिख जाता है जिसमें साफ लिखा गया है कि जिनकी पेंशन फरवरी 2021 के बाद से प्रारंभ हुई है उन पेंशनरों को अपनी पेंशन की KYC कंप्लीट नहीं करनी है, उनकी पेंशन की KYC पहले से ही कंप्लीट है। क्योंकि जिनकी पेंशन फरवरी 2021 के बाद से प्रारंभ हुई है उनका मोबाइल नंबर भी लेटेस्ट मोबाइल नंबर रजिस्टर है पेंशन में और उनका आधार नंबर भी वेरीफाइड है। तो दोस्तों जो पेंशन धारक फरवरी 2021 के बाद के हैं उन्हें अपनी पेंशन की KYC पूर्ण नहीं करानी है। वो लोग अगर अपनी पेंशन की KYC पूर्ण कराने जाएंगे तो वहाँ पर एक एरर देखने को मिलेगा, या तो उन्हें ये मिलेगा कि your Aadhaar number already registered या फिर आपका मोबाइल नंबर ऑलरेडी रजिस्टर्ड।
उन लोगों का मोबाइल नंबर और आधार नंबर ऑलरेडी वेरीफाइड है, उन्हें अपनी पेंशन की KYC पूर्ण नहीं करनी है। उनकी पेंशन जैसे पहले आती थी वैसे ही आती रहेगी, उन्हें उसके लिए कुछ भी नहीं करना है। हाँ, ये पेंशन की KYC सिर्फ उन्हीं पेंशन धारकों को करनी है जिनकी पेंशन फरवरी 2021 से पहले से मिल रही है, यानी जो लोग पहले से पेंशन पा रहे हैं उन लोगों को अपनी पेंशन की KYC पूर्ण करनी है। जिन लोगों की पेंशन फरवरी 2021 के बाद से प्रारंभ हुई है उन लोगों को पेंशन की KYC नहीं करना है। दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताइएगा जानकारी आपको कैसी लगी। अगर जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ चैनल पर नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि यह बिल्कुल ही फ्री है। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।